हेलो एब्रिवान विल्कॉम बैक टू शिप अप यॉर लाइफ आज जो सेवन रेसिपीज में आपके साथ शेयर करने वाली हूं उसे कोई भी बहुत ही इजीली बना सकता है बहुत टेस्टी भी हैं क्विक टू मेक हैं और इस वीडियो को देखने के बाद आपके पास पूर कोई भी टूमेटो सूप अप ले सकते हैं और साथ ही मैंने उसमें डाल दिया है चार कप के अराउंड पानी तो जिस तरह से हम सूप बनाते हैं सेम वही मेजरमेंट पने यहां पे रखा है बिना फ्लेम पे चड़ाए पहले विसकर के हल्प से उसे अच्छे से मिक्स कर ले थोड़ा सा डालेंगे हम सॉल्ट और वापी से इसे कवर कर दें चार से पांच मिनट में सूप काफी थिक हो जाएगा और मेकराउनी भी सॉफ्ट होती हुई दिखाई देगी अगर आप इससे भी थिक मेकराउनी खाना चाहते हैं तो आप इसे दो तिर मिनट और पकने दे उसके बाद इसमें डालेंगे वन टेबल स्पून टोमेटो केचप और साथी डाली है और इगैनो तो बस आपकी सूपी मेकराउनी रेडी है देस मिनट में आप डलीशियस ब्रेकफास्ट इंज्वाइ कर सकते हैं नेक्स्ट रेसिपी है मसाला प्राथा इसके लिए मैंने डेड़ कप के राउंड गेहूं का आटा लिया है उसमें डाला है एक चमच अजवाइन, रेड चिली पाउडर, हल्दी पाउडर, गरम मसाला पाउडर, जीरा पाउडर, अमचुर पाउडर डाला है थोड़ा सा के लिए एक वीडियो अप्लोड की है जिसमें 7 कुकिंग टिप्स शियर किये हैं आप वीडियो में आप देख सकते हैं कि अच्छी रोटी और पूरी विगरा बनाने के लिए कैसे आटा गुनते हैं तो उस वीडियो का लिंक आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हैं बिगिनर्स को अगर फिलिंग प्रांठा बनाने में डिफिकल्टी आती है तो इस प्रांठे से स्टार्ट कर सकते हैं तो थोड़ा सा ओयल इस पे लगा के इसको थोड़ दिर के लिए छोड़ देंगे हम एट लिस्ट 10-15 मिनिट के लिए उसके बाद प्रांठे बनाना लिए फिर Programm खी दिर के इस पे लिए प्रांठे से सटमेव ने मिनिट के लिए तो छी आव देंगे और ऐधर सकते हैंजर थोड़ा सकते हैं और आप टाल सकते हैं और सकते हैं और ही इक हैयनों टेस्ट और बढ़ जाएगा इसे फूदा कर लें यदित बंद कर लें और इस के बाद ही प्रांठा उस पर डालें दोनों तरब से पलट-पलट के ओयल लगाके प्रांटे को अच्छे से से शेक लें और बस आपका मसाला प्रांठा रेडी है इसे आप दहीं के साथ या फिर अचार कैसे भी इंज्वाई कर सकते हैं नेक्स्ट रेसिपी है वेजिटेबल मैगी टू मिनट्स मैगी नूडल तो आज कल बच्छा बच्छा बना लेता है लेकिन चलिए इसी मैगी को आज थोड़े से डिफरेंट वे में ट्राइ करते हैं तक इसका टेस्ट भी थोड़ा डिफरेंट आ सके जब मैंने दो पैकेट म पानी में बॉयल किया उसके बाद चहनी में निकाल दिया थोड़ हंडा पानी डालेंगे इस परती है या फिर घएक पानीर को option भी ले सकते हैं इसमें पनीर का यूज करने के लिए पनीर को square pieces में काट लेना है थोड़ा सा lemon डालना है उस पे salt डाला है और red chili powder पनीर को break किये बिना मसाला अच्छे से mix कर लेना है उसके बाद ऐसे ही से 5 मिनट छोड़ देना है उसके बाद non-stick तवा गरम करेंगे थोड़ा सा oil डालेंगे और one by one सारे पनीर के pieces इस पे रखते जाएंगे दोनों साइड से इनको roast करना है तो दोनों options आपके पास हैं आप चाहें तो एक का सबसे पहले मैंने गाजर डाली है मटर डाले है हरी शिम्ला मिर्च डाली है लाल शिम्ला मिर्च डाली है अब अपनी मटजी की वेजिटेबल्स एड़ कर सकते हैं सॉल डाल देंगे according to taste और साथ में डाल रही हूं दो पैकेट में मैगी टेस्ट मेकर बस दो मिनट के लिए वेजिटेबल्स को सौटे करेंगे उसके बाद जो मैगी हमने बॉयल करके रखी है वो डाल देंगे और एक बड़ा चमच में डाल दिया है यहां पे सोया सॉस और एक बार अच्छे से इन सब चीज़ों को मिक्स कर लेना है तो बस अब लास्ट में डालेंगे स्क्रैंबल एग्स या फिर आप डाल सकते हैं पनीर दोनों आपके पास हैं आप चाहें तो दोनों भी यूज़ कर सकते हैं नॉर्मल जो मैगी हम बनाते हैं उससे काफी हट के टेस्ट आता है आई होप आप एक बार ट्राइज रूर करेंगे चलिए बढ़ते हैं नेक्स ट्रेसी पीक तरफ विच इस रवा डोसा इसके लिए हाफ कप सूजी हाफ कप चावल का आटा और वन फोर्थ कप मैदा लिया है एक टेबल स्पून लिया है दही का और सॉल डालेंगे अकॉर्डिंग टू टेस्ट आच्छे से मिक्स करने के बा अब डाल देंगे कटा हुआ प्याज कटा हुआ अद्रक और साथी धनिया पत्ता ग्रीन चिली डालेंगे एक बहुत ही वाटरी मिक्स्चर रेडी होगा तभी डोसा क्रिस्पी बनेंगे तच्छे से इसको मिक्स कर लेना है और कवर करके 20 मिनट तक हम रेस्ट देंगे और इस डोसा को हम इंज्वाए करेंगे नारिल की चटनी के साथ तो फ्रेश कोकनेट लिया है उसको हम क्रश कर लेंगे उसके बाद इसे ग्राइंडर जार में डालेंगे साथ इसमें डालेंगे कटा हुआ प्याज कुछ मुंख्फली के दाने हरी मिर्च डाली है अमचुर डा ग्लास जार में डाल के फ्रिज में भी रख सकते हैं और 8 से 10 दिन तक यूज़ कर सकते हैं। डोसा मिक्स्चर को रखे हुए 20 मिनट हो गए हैं तो चलिए अब डोसा बना लेते हैं, नॉन स्टिक तब पे तेल डाला है और हम डाल देंगे वो मिक्स्चर, कोई पैटर्न नहीं है, इसको डालने का आप रेंडमली इसको डालते जाएं, अपने आप फैलता जाएगा, मीडियम फ्लेम पे इसे अच्छे से रोस्ट होने दे, उपरी साइड पे आपको नीचे का पोशन ब्राउन होता हुआ नजर आएगा, तब इसे कनारे से छुड़ा के फोल्ड कर दें, अगर आप डोसा खाने के शौकीन है, लेकिन डोसा बनाना आपको डिफिकल्ट लगता है, तो आप ये डोसा ज़रू ट्राइ कीजिगा, इंस्टंट बनता है, और बहुत ही इजिली बन जाता है, बेकफास्ट में आप नार चलिए डोसा के बाल बनाएंगे आलू पैनकेक, आलू पैनकेक बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो आलू लिये हैं, उनको पहले पील कर लेना है, उसके बाद क्रश कर लेना है, दो मिडियम साइज आलू से तीन पैनकेक बन जाते हैं, आप इसे निकाल देंगे किसी बॉल में डाल देंगे इसमें पानी में इसको 5 बिनट तक हम सोक करके रखेंगे उसकी वाद पतले सूती कपड़े की हल्प से इसका पानी हम सबस्ते क्रूंज कॉर चोड़ देंगे, तु कि हमने इसे तवे पर बनाना है अब ही यह mixture आपको देखने में dry लग रहा है लेकिन जैसे जैसे आप इसे mix करते जाएंगे यह moist होता जाएगा जैसे यह mixture soft हो जाए तो हम pancakes बनाना शुरू करेंगे उसके लिए non-stick तवे पर थोड़ा सा oil spread करेंगे बड़ा चमच डाल देंगे इस पर आलू mixture का इसे अच्छे से spread कर देंगे और पकने देंगे जुरी नहीं है कि इनकी shape बिल्कुल गोल आए तो आप shape पे focus ना करें पस इसको अच्छे से spread कर दें ताकि यह अच्छे से पक जाएं मीडियम फ्लेम पेसे अराम से पकने दें एक साइड से पकने में इसे तकरीबन दो मिनट लगेंगे और फिर उसे पलटते हुए दुन तरफ से से शेक लें और हरी चटने या फिर टमैटो केचप के साथ इंजॉय करें नेक्स्ट रेसिपी है दही सैंड्विच इसके लिए हैं बिल्कुल थिक योगर्ट चाहिए तो एक घंडा पहले चन्नी में डालके इसका पानी सारा निकलने दें उसके बाद बारी कटा हुआ प्यास डालेंगे करश की हुई गाजर हरा धनिया डाला है सौल्ट डाला है औ आप चाहें तो गाजर स्किप भी कर सकते हैं प्यास के साथ भी से बना सकते हैं बहुत ही इजी रेसिपी है इन सब चीजों को अच्छे से मिक्स कर लें के बाद तवे पे थोड़ा सा ओयल डालेंगे ब्रेड को एक साइट से से शेक लेंगे और पलट लेंगे और जिस तो चलिए बनाते हैं हमारी आज की लास्ट रेसिपी विचिस फ्रेंच टोस्ट फ्रेंच टोस्ट बनाने के लिए हमें अंडे चाहिए होंगे तो यहांपे मैंने दू अंडे लिये हैं उनको थोड़ा सा फैंट लेंगे और उसके बाद उसमें डालेंगे वान फोर्थ कप milk, दो चमच डाले हैं मैंने यहां पे चीनी के और pinch of salt थोड़ा सा डाला है वनीला essence और साथ इसमें डाल देंगे दाल चीनी पाउडर अब इन सब चीजों को अच्छे से mix करना है फोक की help से अंडों को अच्छे से डालेंगे और पलट पलट के सब तरफ हम यह mixture लगा देंगे और इसके बाद रखेंगे इसको तवे पे सेखते जाएंगे दोनों साइट से और बहुत ही जल्दी बनने वाले हमारे french toast भी रेडी हो जाएंगे मैं हमेशा कहती हूँ कि breakfast में कुछ different बनाएं ताकि आप कुछ different खाएं दिन की शुरुआत अगर tasty खाने से हो तो mood भी अच्छा रहता है french toast को अगर आप honey के साथ खाएं तो और भी tasty लगता है तो वीडियो आपको कैसे लगी मुझे comment section में ज़रूर बताईएगा मिलती हूँ आप से next video में तिल देन बाइ टेक केर और स्टे हल्दी